UTTAR PRADESH में विधानसभा की नौ सीटों पर उपचुनाव हो रहा है, जिसमें दो सीटें बहुत अहम थी, एक मझवा और कटहरी, जिसकी चर्चा थी कि निषाद पार्टी को मिलेगी, लेकिन निषाद पार्टी को ये दोनों सीटें नहीं मिली। अब इसके बाद निषाद पार्टी के कार्यकर्ता ने ही निषाद पार्टी पर टिकट को बेचने का आरोप लगाया और ये कहा कि मैंने टिकट के लिए 10 लाख रुपए दिए हैं। खुद हमारे साथ बात करने के लिए कैबिनेट मंत्री Sanjay Nishad मौजूद हैं। सर, ये बताइए, टिकटें तो खैर आप लोगों को मिली नहीं, लेकिन ये आरोप मिल गया, बसपा छोड़कर निषाद पार्टी में आए हरिशंकर बिंद का आरोप है कि 10 लाख रुपए दिए हैं उन्होंने और उसके बावजूद जो है अभी तक उनको टिकट नहीं दिया गया, टिकट दूसरे को मिल गया। द-, 2 करोड़ में ये डील हुई थी। क्या कहना है आपका इस पर?
तो उन्हें भारतीय जनता पार्टी से पूछना चाहिए टिकट उनको क्यों नहीं दिया। अब भारतीय जनता पार्टी टिकट देने के लिए मैंने पहले से इसको भी आज छः महीने से पहले से कह रहा हूँ भाई भारतीय जनता पार्टी पिछली बार भी वही टिकट दी है, इस बार भी दी है। तो टिकट देने वाली भारतीय जनता पार्टी है, सबको पता है डॉक्टर संजय सीट लेते टिकट भारतीय जनता पार्टी देती है, भले मेरे ही प्रत्याशी हों। तो ये तो भारतीय जनता पार्टी उसका जवाब देगी, हम नहीं दे सकते ना।
ये जो पैसों को लेकर एक आरोप लगाया जा रहा है सर कि द-
जब हम टिकट दें तब तो हम पैसे की बात करें। हमारे यहाँ मेरे कार्यकर्ता हैं या कोई भी आदमी आता है पार्टी से, हरिशंकर बिंद निषाद पार्टी में कभी रहे हों, कभी किसी पद पर रहे हों, कभी दस दस निषादों के लिए कोई काम किए हों, निषाद पार्टी के किसी कार्यक्रमों में भाग लिए हों, किसी मंच पर रहे हों, कोई और काम किए हों, टिकट नहीं मिला, मैंने पूछा आरोप क्यों नहीं दिया गया, क्योंकि इस लिस्ट तो हमने सबको दी थी। तो पता चला हरिशंकर बिंद फूलन देवी की ज़मीन कब्जा कर रखा है, फूलन देवी के सारे प्रॉपर्टी कब्जा कर रहा है उस कैलाश चौरसिया के साथ। उसके ऊपर जब सपा की सरकार थी तो नौकरी के नाम पर बहुत पैसा निषादों से ले रखा है, बिंदों से, जिसके ऊपर मुकदमा जेल भी गया था। तो ऐसे आदमी को कैसे भारतीय जनता पार्टी की टिकट दे सकती है? तो ये तो जिसको टिकट नहीं मिलेगा वो तुम दुनिया का आरोप लगाएगा। राजनीति में तो आरोपों का खेल ही आरोप है।
आपको लगता है कि सर आपको बदनाम करने की साजिश क-, करी जाए?
निश्चित रूप से निषाद पार्टी के बढ़ते कारवां और डॉक्टर संजय की जो वकालत है प्रधानमंत्री गृह मंत्री तक, और निषादों का जो मुद्दा अब हल होने वाला है, जिस पर आज गृह मंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष तैयार हो गए कि निषादों का जो मुद्दा है संवैधानिक दिल्ली में सुरक्षित है, दिल्ली के गजट में सुरक्षित है, UTTAR PRADESH के गजट में असुरक्षित है। तो जो असुरक्षित करने वाली सरकारें थी निषादों को, उन्हें हटाया जाए और सुरक्षा देने वाली जो सरकार है भाजपा को लाया जाए।
आपको लगता है सर बिंद के पीछे कोई हो सकता है जो ये पूरी राजनीतिक साजिश, अ, रच रहा हो?
निश्चित रूप से जिस, जिस व्यक्ति के साथ वो खेल फूलन देवी प्रॉपर्टी कब्जा किया, जिस व्यक्ति के साथ वो जो है आज
क्या लग रहा है सर, कौन हो सकता है? सपा बसपा कौन हो सकता है सर ऐसा?
नहीं, वहाँ एक्चुअल में वो जो सबसे बड़ा वहाँ मुद्दा है वो सपा है। सपा चूची चाहती है कि जो बिंद लोग हैं वो भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं आवे, वो डॉक्टर साहब से दूर हो जाएं और उसके बाद सपा को वोट दे दें, जिसे बदा ये बदनाम करने के सारी कोशिशें।
मतलब सपा आपको बदनाम करने के लिए ये आप कुछ सर इस पर कार्रवाई करेंगे? कैबिनेट मंत्री हैं पार्टी के सर।
समय आने हमारे, हमारी टीम है, लीगल एडवाइजर है, और जो आरोप है उसके लिए वो कार्रवाई करें।
सर आज चुनाव को लेकर सर Akhilesh Yadav को स्टार प्रचारक बनाया गया, स्टार प्रचारकों की लिस्ट सर जारी हुई, आजम खां का नाम भी शामिल है, रामगोपाल यादव, डिम्पल यादव। तो आपको लगता है कि सर ये जो स्टार प्रचारक के चेहरे हैं सर, ये नौ सीटों पर कमाल कर पाएंगे?
देखिए, कमाल तो उसी दिन हो गया जब जब निषाद निषादों ने अपनी एक पार्टी बनाई तेरह जनवरी 2013 को। और जब निषाद पार्टी खड़ी बड़ी हो गई और तब से देख लो उल्टी गिनती शुरू हो गई। और केंद्र की सत्ता से कैसे साफ हुई हाथी और पंजा, UTTAR PRADESH में साइकिल कैसे हाफ हुई, और धीरे धीरे झूठ बोलकर आंशिक सफलता मिल गई, उसको लेकर नहीं बोलना। आज के दिन में अगर निषादों के बिना किसी की नैया नहीं पार हो सकती है, और निषादों के साथ जिसने जिसने धोखा दिया वो धोखा खाया है। तो इन लिस्ट निकलने से कुछ नहीं होगा। बूथों पर हर जगह हमारे समन्वयक बैठे हुए हैं, वो काम करेंगे और भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
मझवा और कटहरी पर सर जाएंगे प्रचार प्रसार करने दो प्रत्याशियों के लिए, और सीट को वहां पर आप कितना श्योर हैं सर?
देखिए, हमारे पास जो बड़े भाई को जब बड़ा भाई मान लिया, हमारे सामाजिक मुद्दे को हल करने के लिए तैयार होगा, आरक्षण के मुद्दे को, समायोजन के, तो वो जहाँ भी हमें ड्यूटी लगाएंगे, हम तो कल ही बता दिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, पहला मैं नेता हूँ कि उनको प्रेस नहीं करना पड़ा कि डॉक्टर साहब को बुलाओ बुलवाओ, मैं खुद ही प्रेस को बुलाया और अपने मंशा जाहिर कर दिया कि नहीं, खुशी खुशी निषाद पार्टी भारतीय जनता हमने हम तो नौ में हमारे छः सीटें ऐसी हैं जिस पे निषादों का बड़ा प्रभाव है।
मझवा कटहरी जीत रहे हैं सर,
कटहरी है, मझवा है, फूलपुर है और कुंदरकी है, ऐसे सभी सीटों
आपके प्रत्याशी आपके सिंबल पर लड़े नहीं, आपको लगता नहीं है इसका कोई प्रभाव सर पड़ेगा? जैसा कि आपने कहा था कि निषाद पार्टी का सर वहां पे छह सीटों
कार्यकर्ता वोट डलवाता है। समाज तो नाराज जिस चीज़ से है, ये मैंने पहले बता दिया कि निषाद को पार्टी को टिकट सीट नहीं मिले 2024 में नाराज, लेकिन उससे ज़्यादा नाराज तो अपने आरक्षण से था। तो अगर आरक्षण का मुद्दा हल करने के लिए भारतीय जनता पार्टी तैयार हो गई है और दीपावली बाद बैठक होगी और दीपावली बाद बैठ जाएंगे और निश्चित रूप से समाज खुश हो जाएगा।
अपने समाज के लोगों को मनाएंगे आप कि इन दोनों को?
जब बैठक होगी तो जो बैठक में, अभी बैठक की बात तो मैं बोल दिया, लेकिन दीपावली बाद जब बैठक होगी उसमें क्या प्रगति हुई तुम्हारे आरक्षण पर, और जैसे वो जान जाएगा कि नहीं अब पहल शुरू हो गई भारतीय जनता पार्टी का, तो जब पहल शुरू हो गई तो जैसे दस परसेंट अपर को दिया, महिला को दिया, तो
अच्छा, मतलब जब जब आरक्षण पे पहल शुरू होगी तब आप एक बैठक करके कहेंगे कि भैया अब इनको जो है समर्थन देना है।
नहीं नहीं, हम कहने के लिए तो कल ही कह दिए, आज ही से कह रहा हूँ, लेकिन उसके बाद जब वो और जान जाएंगे तो निश्चित रूप से ज़्यादा मनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप वोट दे देंगे।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। हमारे साथ कैबिनेट मंत्री Sanjay Nishad मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट शुभम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.